जय हिंद दोस्तों, आज मिक्सर जार जो कटोरी भी कहते हैं, ये लीकेज क्यों करता है? लीकेज करने का मूलतः कारण जो कटोरी के अंदर बूस होता है वो रगड़ खा के अंदर का जो साइज होता है वो बड़ा हो जाता है, इसीलिए ये लीकेज करने लगता है। और जब ये कटोरी लीकेज करेगा तो जाहिर सी बात है कि इसमें जो रखा मसाला, पानी वगैरह जो कुछ भी है वो आपको मोटर में जाएगा और मोटर जलने का संभावना रहेगा। तो चलिए दोस्तों, इस मिक्सर के जार का बुश आप चेंज कर देते हैं, जिस तरह ये वीडियो में आप देख सकते हैं, तो आपका मोटर भी बचा रहेगा, आपका कटोरी आवाज़ भी नहीं करेगा, गड़गड़ गड़गड़ आवाज़ भी नहीं करेगा और स्मूथ बिना शोर गुल किए चलता भी रहेगा। तो दोस्तों, TECHNICAL SHOP जो चैनल है आपको इसी तरह मार्गदर्शन करते रहेगा। ये आप इसमें कटोरी में बुश तो लग चुका है और इसको राड जो है जिसमें पत्ती लगा रहता है इसको आप लगा लें। इस ग्रीस, हाँ एक चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत है, आप जब राड इसको लगा रहे हैं बुश में तो थोड़ा सा ग्रीस ऑयल या सिलाई मशीन का ऑयल हो, इसमें हल्का सा थोड़ा सा डाल दिया करें ताकि ये फ्री, फ्री रहे। तो दोस्तों, इस तरह आप एक बुश की मदद से ये कटोरी को सही कर सकते हैं और अपने मिक्सर मशीन को लीकेज से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह आपका सहयोग मिलता रहे, कमेंट मिलता रहे, लाइक मिलता रहे, TECHNICAL SHOP चैनल आपका आभारी रहेगा। तो दोस्तों।